नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज नेटवर्ट टूडए सत्ता के गल्यारों से एक बड़ी खबर अभी निकल कर आ रहे हैं जियां सतना में लागडाउन जहां 23 तारीक तक बढ़ा दिया गया है वहीं रीवा में पूरा महीना यानि सीधा सा अर्थ है पूरे महीने मई के महीने में हमको करभ्यू के अंदर रहना पड़ेगा कोरोना करभ्यू आज 31 तारीक तक बढ़ा दिया गया है कुछ नहीं बदलाव किया गया है सारी जिस तरीके से अभी आपने पिछले दिन काटें आगे भी आपको ऐसे दिन ही काटने पड़ेंगे मैं आपको ज्यादा ब किवा जिले में सोंबार 17 मई से जारी लागडाउन 31 मई की सुबह 6 बेदर के लिए पढ़ा दिया गया है कोरोना करभ्यू खोशित दिया गया है इस आवदि में समान चिकत्सी प्रविजन के अलावा किसी भी कार्य के कोई भी व्यक्ति को अपने घर से बाहर निकलने की अन कि और द्योगिक प्रतिस्ठान जिसमें उत्पादन संबंदी गत्विदियां अन्वरत चलती हैं वे लागडाउन से मुक्त रहेंगे सास की उपरजन कार में छूट रहेगी सारजनिक वित्रण प्रणाली की दुकाने निर्धारित समय पर खुलेंगे सबजी फल एवं किराना वित्रण होम डिलिवरी के माध्यम से ही होगा जिसकी निगरानी नगर निगम इस्थानी निकाय ग्राम पंचायद द्वारा किया जाएगा सभी एम्बुलेंस वाले अपनी एम्बुलेंस में रेट चुज सूज चस्पा करें सभी प्रकार की मेडकल दुकानों में कोविट से जुड़ी दवाईयों की रेट सूज दुकान के बाहर लगाना अनिवार होगा इस प्रकार निजी अस्पताल नर्शिंग होब डियागनोस्टिक कोविट नाइंटीन से संबन्दी जुड़ी दवाईयों जाज की रेट सूजी चस्मा करना अनिवार होगा जीले में साधी समारो 31 मई तक पूरता प्रतिबंधित रहेंगे सासकी कारेले, राजस, पुलिस, बैंक, विद्दूत, उस्थान, निकाए, अन आपात कालिंज, शेवाएं लागडाउन से मुक्त रहेंगी ये अभी भी मुक्त थी कहा जा सकता है लागडाउन जैसे कि पिछले दिनों प्रदेश के मुक्त मंत्री सिवराज सिंग चोहान ने रीवा में कलेक्टेट में बैठक के दौरान कहा था अभी हमको कुछ दिन इसी तरीके से जीना पड़ेगा उसी समय संकेत मिल गएते हैं तो हमको निकट भविस में कोई भी छूप मिलने वाली नहीं ये साप दर्साता है फिर भी कुरोना के इस समय रीवा जिले की अगर बात की जाए तो यहां पर धाई सो के आज पास रीवा जिले में कुरोना वायरस संक्रमित मरीज मिल भड़ी है। जब तक यह दारा नहीं घटेगा हमको इसी तरीके से जीना पड़ेगा, हमें अपने को इसी तरीके से जीने की आदत डालने जाए।